हेलो दोस्तों, welcome to PW OnlyIAS। Date है आज की 11 मई 2023 एंड आप सभी का स्वागत है आज के Prelim Booster News डिस्कशन के अंदर। अब जैसा कि आप सभी जानते हो हमारी रिवीजन सीरीज चल रही है, तो आज शाम साढ़े चार बजे आप सभी लोग डेफिनेटली जुड़िएगा। पवन सर आपके साथ जो एंशिएंट हिस्ट्री है उसको अच्छे से डिस्कस करेंगे, तो बहुत ही यूजफुल सेशन है, ठीक है। ये अगले दो दिन का शेड्यूल है। आज एंशिएंट हिस्ट्री का सेशन होगा, कल फिर इकोनॉमी का होगा एंड कल मैंने आपके साथ सी सेट डिस्कशन किया था, ठीक है, काफ़ी अच्छा सेशन रहा। जिन्होंने कहीं ना कहीं मिस कर दिया है तो मेक श्योर वो जाके इसको सेशन को देख सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हमने यहाँ पे सीखे हैं। इसके साथ ही जो लोग 2024 की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए आप डेफिनेटली आप सीटीआर मॉडल का एक एक्सपीरियंस कर सकते हो सेवन डेज के लिए, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, जो भी कहीं ना कहीं कैसे सीटीआर मॉडल के थ्रू आपको ये कोर्स डिलीवर किया जा रहा है, जो बहुत सारे आपने इनोवेटिव फीचर्स सुने होंगे ना, उनको कैसे आप कहीं ना कहीं इस एग्जाम को अच्छे से क्लियर करने के अंदर कैसे यूटिलाइज करोगे, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। तो मेक श्योर कि आप इसको अच्छे से यूटिलाइज करो इस पर्टिकुलर अपॉर्चुनिटी को। कोई भी डाउट्स होते हैं हमें इन नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हो, अदरवाइज डायरेक्टली आप जाके भी इस लिंक पे भी जा सकते हो, राइट। चलिए आगे डिस्कस करते हैं। कल मैंने आपको होमवर्क दिया था मुंजनिक और ब्रह्मदया के बारे में। देखो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ ना मुंजनिक की, तो यहाँ पर आप नोटिस कीजिएगा कि दरअसल में जो वर्ड्स हैं जनरली हम टर्क के साथ हो गया, अरब्स के साथ यूज करते हैं, पर एक्चुअली इसका मीनिंग बहुत सिंपल है। इसका मीनिंग है कैटापुल्ट। जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे ना, आपने ऐसी चीज़ें मूवीज में देखी होंगी कि यहाँ पर एक वेट होता है, ठीक है ना, और जैसे ये वेट जाता है नीचे की साइड, ये आपका पेलोड ऐसे घूम के जाता है एक प्रोजेक्टाइल मोशन की तरह, और सामने वाले जो एनिमी होता है उनको यहाँ पे वो इन्फेक्ट करता है, है कि नहीं? आपने देखा होगा ना। इसी को क्या बोलते हैं, इसी को दरअसल में मुंजनिक बोला जाता है एक तरह से, ठीक है। तो कैटापुल्ट हो गया, एक एंशिएंट मिलिट्री डिवाइस है जो कि मिसाइल्स को डालने के लिए यूज करी जाती है, तो मुंजनिक उसी को बोलते हैं। ऑन द अदर हैंड, ठीक है, यहाँ पर भी आप देख सकते हो, ये भी उसी चीज़ की पिक्चर है। साथ में ही आप कहीं ना कहीं जो नोटिस करोगे, जो आपके और भी बहुत सारे जो रूलर्स हैं उन्होंने भी इसको यूज़ किया है, ठीक है ना। जैसे अराडास करके भी इसको जाना जाता है, इवन ग्रीक्स हो गया, रोमन्स हो गया, उन्होंने भी इस तरह की सीज मशीन्स का यूज़ किया था, तो वो भी आप जान सकते हो। दूसरा वर्ड था ब्रह्मदया के बारे में। अब देखो ये तो यूपीएससी आई थिंक पूछा हुआ है ऑलरेडी। तो ब्रह्मदया क्या होता है? ब्रह्मदया होता है सिंपली जो ब्राह्मण्स को लैंड दी गई है ना, वो ड्यूटी फ्री लैंड होती थी, ठीक है। तो ड्यूटी फ्री जो लैंड होती है उसको कहीं ना कहीं आप ब्रह्मदया बोल सकते हो, या फिर कुछ लैंड ग्रांट्स हो सकती है रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस को, वो यहाँ पर इंक्लूड होती है। क्लियर? तो ये हो गया कल का होमवर्क। आने वाले कल के लिए आपका होमवर्क रहेगा हिंदी और थ्योरी, ये दोनों क्वेश्चंस भी इनफैक्ट ना, हिंदी तो चलो पूछा ही हुआ यूपीएससी ने, थ्योरी भी पूछ सकता है। तो ये दो वर्ड्स का आंसर आप मुझे नीचे कमेंट्स में बताओगे कि इनका सही आंसर क्या होना चाहिए।
आगे चलते हैं, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है FSDC, financial stability and development council. अभी रिसेंटली इसकी मीटिंग हुई है एफएसडीसी की, जो किसके द्वारा चेयरमैन चेयर की गई है, चेयर करी गई है हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर है श्रीमती निर्मला सीतारमन जी के द्वारा। तो पहली बात तो ये समझ आना चाहिए कि इसका चेयरपर्सन कौन है, एक्स ऑफिशियल चेयरपर्सन है इसके हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं वो। अब सर इसका काम क्या है एफएसडीसी का, क्यों बना रहे हैं हम इसको, मतलब क्यों बनाई गई है इसको? इसको इसलिए बनाया गया है ताकि देखो एक्चुअल में क्या नोटिस करो, जैसे ये आरबीआई के गवर्नर है हमारे, ठीक है ना, उसी तरह से आपके सेबी होता है, आपका आईआरडीए होता है, आपका पीएफआरडीए होता है, इस तरह के डिफरेंट डिफरेंट रेगुलेटर्स होते हैं, ठीक है। साथ में ही हमारे फाइनेंस सेक्रेटरी हो गया, इकोनॉमिक अफेयर्स हो गया सेक्रेटरी, डिफरेंट डिफरेंट और इकोनॉमिक एडवाइजर्स होते हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इन सभी रेगुलेटर्स के अंदर एक तरह का कोऑर्डिनेशन बना रहे, कैसे हम अपनी इकोनॉमी के अंदर फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को लेकर आ सकते हैं, फाइनेंशियल सेक्टर को कैसे डेवलप किया जा सकता है, वही सा, काम सारा किसका होता है, financial stability and development council का। अब ध्यान रखने वाली बात यह है कि भैया इसका कहीं भी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर किसी भी लॉ के अंदर जिक्र नहीं करा गया, तो ये एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के द्वारा बनाई गई बॉडी है। ये बात आप ध्यान में रखोगे, जो जिसका फॉर्मेशन 2010 में हुआ था under ministry of finance. Raghuram Rajan ji जो हमारे आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं, उनके द्वारा इसका आइडिया दिया गया था कि एफएसडीसी बनना चाहिए और इसके काम आप समझ गए हो, चेयरपर्सन है इसके फाइनेंस मिनिस्टर और कौन-कौन से मेंबर्स होते हैं वो यहाँ पे मैंने आपको बता भी दिया है। डिफरेंट डिफरेंट रेगुलेटर्स के मेंबर आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर कोई एक्सपर्ट्स को इन्वाइट करना हो तो वो भी किया जा सकता है, बिल्कुल ठीक है। Inter sector inter regulatory coordination, coordination मतलब आरबीआई, इरडा, पीएफआरडीए, इन सभी के बीच में कोऑर्डिनेशन हो गया। Macro prudential supervision, overall economy कैसी वर्क कर रही है उनका काम देखना, फाइनेंशियल लिटरेसी कैसे प्रमोट कर सकते हैं, फाइनेंशियल इंक्लूजन कैसे किया जा सकता है, ये सारे काम इसके देखने को मिल जाते हैं। एक ना इसकी हमें सब कमेटी भी देखने को मिलती है। अब सब कमेटी जैसे फॉर एग्जांपल आपने भी और भी जगह देखी होगी, ठीक है, जैसे इंटर स्टेट काउंसिल्स के अंदर भी आप कहीं ना कहीं सब कमेटीज देखते हो, तो यहाँ पर जो इसकी सब कमेटी होती है ना उसके चेयरपर्सन होते हैं आरबीआई के गवर्नर। अगर आपसे पूछे कि एफएसडीसी के चेयरपर्सन कौन है तो वो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ही रहेंगी। अगर आपसे पूछे सब कमेटी का, तब आरबीआई गवर्नर आपने यहाँ पे बताना है। तो इसका भी काम ऑलमोस्ट सिमिलर ही है कि डिफरेंट इश्यूज को ये डिस्कस करता है। एक देखो यूपीएससी 2016 में क्वेश्चन पूछा गया, इसको आप मुझे कमेंट्स में बताओगे इसका क्या आंसर होना चाहिए। अगर आपने आज का लेक्चर अच्छे से सुना है ना तो बड़े आराम से इस क्वेश्चन को आप टैकल कर लोगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, दैट इज तुंगनाथ टेम्पल। अब सर तुंगनाथ टेम्पल है कहाँ पे? देखो ये आपको उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिल जाएगा और ऐसा है कि ये हाईएस्ट शिवा टेम्पल है पूरी दुनिया के अंदर, 3680 मीटर की हाइट पे देखने को मिल जाएगा। सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी रिसेंटली एक नोटिफिकेशन डाला है जहां पर इसको as a monument of national importance का दर्जा दे दिया गया है। क्लियर?
तो ये था तुंगनाथ टेम्पल के बारे में। और ये ना पंच केदार में से एक है। सर पंच केदार क्या है? एक्चुअल में पांच टेम्पल्स हैं जो हमें देखने को मिलते हैं कहाँ पर, गढ़वाल हिमालय उत्तराखंड के अंदर। एक तो आप सभी जानते हो पंच केदार में थे, एक तो केदारनाथ टेम्पल हो गया, दूसरा जो हमने अभी पढ़ा तुंगनाथ टेम्पल वो, उसी तरह से रुद्रनाथ टेम्पल, आपका मध्यमहेश्वर टेम्पल और कल्पेश्वर टेम्पल, ये पांच टेम्पल आपको देखने को मिल जाएंगे जो कि पंच केदार में से हैं। अब आप जानते हो ये नॉर्थ इंडियन स्टाइल में बना हुआ है, ठीक है ना। आप लोग पढ़ते हो ना कि कैसे अलग अलग डिफरेंट टेम्पल आर्किटेक्चर होते हैं, टेम्पल स्टाइल के डिफरेंट डिफरेंट आर्किटेक्चर होते हैं, तो ये नागरा स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर में आपको देखने को मिल जाएगा जो कि north Indian style of architecture है। डजन श्राइन्स, बारह श्राइन्स देखने को मिल जाएंगे डिफरेंट डिफरेंट गॉडेस के, गॉड्स के आउट सराउंडिंग द टेम्पल. और ऐसा माना जाता है कि इस पर्टिकुलर टेम्पल को डिस्कवर किया गया था बाय आदि शंकराचार्य, ठीक है ना। और जो पंच केदार में एक इंपॉर्टेंट चीज और है कि यहाँ पर ये जो टेम्पल्स की बात हो रही है ना, इनको लिंक किया जाता है पांडवास के साथ। आप महाभारत में पढ़ते हो ना कौरवास और पांड्यास के बारे में, तो पांडवास के द्वारा इनका क्रिएशन यहाँ पे लिंक्ड है, ठीक है। तो तुंगनाथ टेम्पल की आप लोकेशन ध्यान में रखिएगा, क्यों पॉपुलर है, मतलब because it is the highest Shiva temple in the world at an altitude of 3680 metres. तो ये चीजें आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। अगले टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं, that is cyclone Mocha, ठीक है। इसको मोखा की तरह प्रोनाउंस किया जाता है। तो आप जानते हो, देखो हमारे यहाँ पे साइक्लोन्स आते रहते हैं, तो यहाँ पर बे ऑफ बंगाल के अंदर हमें ऐसा फॉर्म होता हुआ ये साइक्लोन मोखा देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो पहली बात तो आपको ध्यान रखना है कि हाँ चलो ये बे ऑफ बंगाल से रिलेटेड है, तो ये बात हम समझ गए। दूसरी बात आपको ना कंडीशंस पता होनी चाहिए साइक्लोन्स की। आपके एनसीईआरटी में भी एज इट इज गिवन है कि ये कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं। आपका जो सी सरफेस टेम्परेचर होना चाहिए वो काफी वार्म होना चाहिए, ग्रेटर देन 27 डिग्री सेल्सियस। उसके अलावा आपके पास कोरियोलिस फोर्स होनी चाहिए, ठीक है ना। इक्वेटर्स के ऊपर मतलब आपके साइक्लोन नहीं बनते हैं। क्यों नहीं बनते हैं? क्योंकि वहां पर कोरियोलिस फोर्स जीरो होती है। तो इस तरह से कोरियोलिस फोर्स होनी चाहिए ताकि एक वो फॉर्म हो पाए। साथ में ही लो लेवल फोकस होना चाहिए, लो वर्टिकल विंड शेयर होना चाहिए, हाई ह्यूमिडिटी होनी चाहिए एंड एटमॉस्फेरिक अनस्टेबिलिटी होनी चाहिए। तो ये छह पॉइंट्स हैं। थोड़े से आपने एनसीईआरटी के अंदर आई थिंक पांच पॉइंट डिस्कस किए होंगे, उन्हीं को ही एक तरह से ना टर्न करके ये छह पॉइंट्स बनाए गए हैं, तो वो भी आप याद रख सकते हो, ठीक है ना। यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ ट्रॉपिकल साइक्लोन्स की, यहाँ पे बात करी जा रही है। तो साथ में आप नोटिस करते हो कि साइक्लोन से काफी लोगों की डेथ होती है, लाइफ और प्रॉपर्टी के ऊपर मेजर इंपैक्ट हमें देखने को मिलता है। एक चीज आपको और ध्यान रखनी है कि जब हम बात करते हैं ना नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की, तो वहां पर जो इसकी डायरेक्शन होती है that is anti clockwise, whereas southern hemisphere के अंदर, सॉरी गलत हो गया, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर इसकी डायरेक्शन होती है एंटी क्लॉकवाइज और सदर्न हेमिस्फीयर के अंदर इसकी डायरेक्शन होती है क्लॉकवाइज। ये यूपीएससी ने ऑलरेडी प्रीवियस क्वेश्चन में अपना ये चीज पूछ रखी है और यहाँ पर इसने डायरेक्शन को उल्टा बोल दिया था, पर नहीं, आप ध्यान रखोगे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर एंटी क्लॉकवाइज, सदर्न हेमिस्फीयर के अंदर इसकी डायरेक्शन क्लॉकवाइज, ठीक है। जैसे लो प्रेशर एरिया मतलब सिस्टम होता है जो कि वार्म वाटर्स के ऊपर फॉर्म होता है, ये सारी चीजें हमें बिल्कुल स्टैटिक में पढ़ रखी हैं। I am very sure आप सभी इसके बारे में जानते होंगे। इवन देखो मेंस के अंदर भी ना एक बार यूपीएससी ने यही पूछ लिया था कि जो साइक्लोन्स होते हैं इनकी आखिर नेमिंग कैसे होती है, तो नेमिंग का भी हमें थोड़ा एक आइडिया होना चाहिए कि कैसे इनका नाम रखा जाता है। जैसे साइक्लोन मोखा रखा, ये मोखा ही क्यों रखा, कैसे रख दिया ये चीजें। दरअसल में आप जानते हो ना कि जो इनकी नेमिंग होती है ये रीजनल स्पेसिफिक होती है, जो आर एस एम सी होता है, रीजनल स्पेशलाइज्ड मेट्रोलॉजिकल सेंटर, और T sub C W C tropical cyclone warning centre. मैं आपको थोड़ा समझाता हूँ। एक ना ग्रुप ऑफ कंट्रीज बनाया जाता है जिनको बोलते हैं W M O ESCAP. W M O क्या है? वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। और यू एन एस्कैप क्या है? जो आपका economic and social commission for Asia and Pacific. अब यहाँ पर ना पहले आठ कंट्रीज होती थी, ठीक है ना, वो आठ कंट्री अपने हिसाब से नाम सजेस्ट करती थी, ठीक है ना। मान लो आठ कंट्रीज ने आपने आठ नाम सजेस्ट कर दिए, तो इस तरह से हमारे टोटल सिक्सटी फोर नाम होते थे, तो एक एक करके हम उनको नाम को यूज करते रहते थे। फिर बाद में क्या हुआ, हमने पांच कंट्रीज में और ऐड कर दी हैं। अब आज के टाइम पर I think तेरह कंट्रीज हैं और इन्होंने सभी ने अपने अपने नाम सजेस्ट कर रखे हैं। तो इस तरह से वन सिक्सटी नाइन नाम है, तो एक एक करके नाम आते रहेंगे। तो जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी वाला जो ये जो नाम है ना, ये यमन ने दिया है, ठीक है ना, जो मोखा वाला नाम है। तो इस तरह से हर कंट्री ने ऐसे कुछ नाम सजेस्ट कर रखे हैं जो कि इस रीजन के साथ लिंक्ड है, हमारे जो एशिया पैसिफिक वाले रीजन के साथ लिंक्ड है, तो कहीं ना कहीं उन्होंने अपने नाम सजेस्ट कर रखे हैं, तो उसको एक एक करके हम यूज करते रहते हैं। तो इस तरह से नेमिंग होती है जो साइक्लोन की, इस तरह से हमें देखने को मिल जाती है। क्लियर हुआ ये पॉइंट? इस तरह से ये प्रोसीजर ये फॉलो किया जाता है। अब ये जो नाम था ना, दरअसल में यमन ने सजेस्ट क्यों किया, ये रेड सी पोर्ट सिटी के नाम के ऊपर सजेस्ट किया है, जहां से हम ऐसा मानते हैं कि कहीं ना कहीं कॉफ़ी जो थी ना यहाँ से इंट्रोड्यूस हुई थी अराउंड 500 ईयर्स पहले, तो इस वजह से ये नाम भी आपको पता होना चाहिए। अगले टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं, that is Galapagos island, ठीक है ना। एक्चुअल में इसकी लोकेशन बड़ी इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट जो हमने रिवीजन सीरीज के अंदर अभी प्लेसेस इन न्यूज़ वाला टॉपिक डिस्कस किया था ना, तो उसके अंदर भी मैंने आपको ये चीज़ बताई थी। अगर किसी ने मिस किया ना प्लेसेस इन न्यूज़ का वीडियो, वो जाके देख लेना, वहां पर बहुत डिटेल में डिस्कशन है। अब अगर आप नोटिस करो, ये रहा आपका साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट, ठीक है ना, उसके बिल्कुल यहाँ पे आपको गालापागोस आइलैंड देखने को मिल जाते हैं। ये दरअसल में इक्वाडोर के ही पार्ट है, ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अब किसी ना किसी कारण की वजह से ना ये न्यूज़ में आते रहते हैं। अभी जैसे फॉर एग्जांपल इक्वाडोर ने इसके कंजर्वेशन के लिए यहाँ पे पैसा स्पेंड करने की बात करी है। दरअसल में गालापागोस आइलैंड ना इतने फेमस है कि ये यूनेस्को की दुनिया की पहली वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। हम पढ़ते हैं ना वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के बारे में यूनेस्को की, तो जो सबसे पहली दुनिया की वर्ल्ड हेरिटेज साइट थी वो गालापागोस आइलैंड ही थी, जो 1978 में इसको डिक्लेयर किया गया था, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप नोटिस कर सकते हो पैसिफिक ओशन में, ईस्टर्न पैसिफिक ओशन में आपको ये देखने को मिल जाएंगे, ठीक है ना। एंड साथ ही साथ इसका कुछ हिस्सा आपका नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में भी देखने को मिलता है एंड कुछ हिस्सा आपका सदर्न हेमिस्फीयर में भी देखने को मिल जाता है। अगर थोड़ा बात करें इसकी ज्योग्राफी पर्सपेक्टिव से, तो नाज़का प्लेट के ऊपर आपको लोकेटेड ये देखने को मिल जाएगा, जो कि डाइव कर रही है साउथ अमेरिकन प्लेट के अंदर, ठीक है ना। वॉल्केनिज्म यहाँ पे कंटिन्यूसली होता जा रहा है पिछले 20 मिलियन ईयर से, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। एक इंपॉर्टेंट पर्सपेक्टिव है चार्ल्स डार्विन के कॉन्टेक्स्ट में। देखो अगर आप नोटिस करोगे चार्ल्स डार्विन की थ्योरी थी, थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन, कैसे कैसे इवॉल्व हुए, ठीक है ना, मींस ऑफ नेचुरल सिलेक्शन की। तो गैलापागोस आइलैंड का एक्चुअली इसमें काफी रोल रहा, क्योंकि इनको स्टडी किया गया यहाँ के एंडेमिक स्पीशीज को, तो इस वजह से इसके साथ भी इसका लिंकेज माना जाता है। और गैलापागोस आइलैंड का नाम दरअसल में वहाँ के जो बड़े बड़े टॉर्टोइज होते हैं उसके ऊपर पड़ा है, ठीक है। तो गैलापागोस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाई गई पहले 1935 के अंदर, फिर वो नेशनल पार्क बन गया 1959 के ऊपर। तो इस तरह से इसकी कंजर्वेशन की अक्सर बातें होती रहती हैं।
नेक्स्ट टॉपिक है हमारा with regards to Gopal Krishna Gokhale ji. देखो अभी इनका बर्थ एनिवर्सरी थी तो हमारे प्रधानमंत्री जी ने इनको रिस्पेक्ट पे करी है। और आप देखो कि पर्सनैलिटी इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो हमारे महात्मा गांधी जी थे, ठीक है ना, वो भी इस, इनको अपना पॉलिटिकल गुरु मानते थे। On the other hand Mohammad Ali Jinnah ji जो थे, जिन्ना, तो वो भी इनको अपना गुरु ही मानते थे, अपना पॉलिटिकल गुरु मानते थे, ठीक है। तो डेफिनेटली इनका कंट्रीब्यूशन काफ़ी रहा है हमारे, इवन अदरवाइज भी अगर आप नोटिस करो हमारी फ्रीडम स्ट्रगल के अंदर भी। तो दरअसल में आप जानते हो हमारे जो नरम दल और गरम दल, एक मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप था, तो ये मॉडरेट ग्रुप में फॉर्म होते थे, ठीक है ना। तो इन्होंने अपनी जो नाइन एटीन एटी नाइन में इसको ज्वाइन किया इंडियन नेशनल कांग्रेस को। ये महाराष्ट्रन थे, ठीक है ना। तो जो 1886 में इनका, 1866 में इनका बर्थ होता है महाराष्ट्र के अंदर इन अ ब्राह्मण फैमिली। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। 1905 को जो बनारस का सेशन होता है तो वहां पर ये प्रेसिडेंट बनते हैं। देखो 1905 हो गया, 6 हो गया, 7 हो गया, ये सारे सेशंस आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कहीं ना कहीं उस टाइम पे हमें स्वदेशी मूवमेंट, जो बाइकॉट मूवमेंट की बात होती है, फिर बाद में 1907 में सूरत स्प्लिट होता है, ये सारी चीज़ें बड़े इंपॉर्टेंट है। उसके साथ में ही जो 1909 में मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स आपको देखने को मिलते हैं, वहां पर भी इनका काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रहा डिफरेंट डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स लेके आने के अंदर। इसके साथ में ही 1899 में ये इलेक्ट किए गए बॉम्बे लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर, एंड 1901 में इनको इलेक्ट किया गया imperial council of governor general of India के अंदर। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी। एक यूपीएससी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहाँ से भी पूछा गया है, सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी पूछा था कि किसने फॉर्म करी गई थी, तो इनको गोपाल कृष्ण गोखले जी के द्वारा ही फॉर्म किया गया था, ताकि कहीं ना कहीं हमारा जो एजुकेशन का स्प्रेड है उसको हम एक्सपेंड कर पाएं। तो इस पर्टिकुलर सोसाइटी के द्वारा डिफरेंट लाइब्रेरीज को करा गया, ठीक है ना, नाइट क्लासेस प्रोवाइड करी गई, स्कूल्स को फाउंड किया गया। तो बहुत अच्छा काम for the spread of education इस particular servants of India society के द्वारा किया गया। इसके साथ में 1908 के अंदर इन्होंने फाउंड किया क्या, रानाडे इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक्स, ठीक है ना। गांधी जी का जैसे मैंने आपको बताया कि गोखले जी को अपना ये मेंटर मानते थे, एंड साथ में ही गांधी जी के कहने के ऊपर ही गोखले ने क्या किया, इन्होंने विजिट किया साउथ अफ्रीका के अंदर, ठीक है ना। और साथ में ही जो गांधी जी को बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, इंपॉर्टेंट गाइडेंस इनके द्वारा दी गई। गांधी जी ने ना एक गुजराती के अंदर एक बुक भी लिखी है जिसका टाइटल क्या था, धर्मात्मा गोखले। तो ये वर्ड भी आपको पता होना चाहिए, धर्मात्मा गोखले की एक <clears throat> बुक लिखी गई है गांधी जी के द्वारा इनके लिए, ठीक है ना। हितवाद करके एक इंग्लिश वीकली न्यूज़पेपर है, ठीक है ना, वो भी इन्होंने लॉन्च किया था कब, 1911 के अंदर। ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी जो हमें गोपाल कृष्ण गोखले जी के द्वारा पता होनी चाहिए। इसके साथ में ही कल मैंने आपको एक होमवर्क दिया था गोलन हाइट्स के रिगार्डिंग, ठीक है, आप सभी ने बिल्कुल इसका सही आंसर दिया है, इसका आंसर बिल्कुल ठीक है, मिडल ईस्ट। देखो इसराइल का भी इनफैक्ट ना जो मैपिंग है, मैंने आपके मैपिंग वाली सीरीज के अंदर जो प्लेसेस इन न्यूज वाली चीज थी वहां पर इसराइल का भी मैंने आपको बताया था। तो अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे ना, ये इसराइल और सीरिया के यहाँ पे, यहाँ पे आपको गोलन हाइट्स देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। आप जानते हो इसराइल की मल्टीपल टाइम्स अपने पड़ोसियों के साथ लड़ाई हो रखी है, तो गोलन हाइट्स उस वजह, वजह से ही कहीं ना कहीं न्यूज में रहता है। तो ये गोलन हाइट्स का भी आपको अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। ये मेडिटेरियन सी आप जानते हो, ठीक है ना, मेडिटेरियन सी के साथ बॉर्डर टच होता है इसराइल का, ठीक है। बाकी अदरवाइज भी आप जेरूसलम हो गया, गाजा स्ट्रिप हो गया, तेल अवीव हो गया, वेस्ट बैंक का काफ़ी न्यूज़ में रहता है, ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं जो आपको डेफिनेटली पता होनी ही होनी चाहिए, ठीक है। तो ये थे चीज़ें। और आज के लेक्चर के बेसिस के ऊपर मैं आपको पांच क्वेश्चन दे रहा हूँ। इन पांचों क्वेश्चन का आंसर आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताओगे, इनमें कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। कल जो पांच क्वेश्चन दिए थे उनका आपको मैं एक बार क्विकली आंसर बता देता हूँ। पहला था C S T T, commission for scientific and technical terminology, क्या department of science and technology के अंदर है? The answer is false. हमने देखा था ना, हमारी जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है उसका डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन है, उसके अंतर्गत ये, उसके अंदर ये फंक्शन करती है। तो पहला स्टेटमेंट आपका फॉल्स हो गया। स्टार्ट प्रोग्राम हमने देखा, space science and technology awareness training programme, ये इसरो का इनिशिएटिव है, ये बात बिल्कुल ट्रू है, ठीक है। अरब लीग, क्या इंडिया इसका मेंबर है? बिल्कुल नहीं, ये बात फॉल्स है। इंडिया इसका क्या था? ऑब्जर्वर कंट्री था। आपने और भी देखा ना, एरिट्रिया हो गया, ब्राजील हो गया, वेनेजुएला, आर्मेनिया, इंडिया, ये इसके पांच आपको ऑब्जर्वर कंट्रीज देखने को मिल जाएंगे। अगला स्टेटमेंट ई सिगरेट के रिगार्डिंग, ठीक है, हमने देखा था कैसे इसका पूरा का पूरा जिसको हर चीज को बैन कर रखा है, तो ये बात बिल्कुल ट्रू है यहाँ पे। पांचवा NCGG, national centre for good governance, क्या इसको 1991 में सेटअप किया गया था? नहीं। देखो एक पहले होता था एनसीएआर, उसका फॉर्मेशन था 1995 के अंदर, पर बाद में एनसीजीजी को सेटअप कब किया? 2014 के अंदर हमारी गवर्नमेंट ने, अंडर कौन सी ministry? Ministry of personnel, public grievances and pension. तो ये आपका स्टेटमेंट पांचवा हो गया फॉल्स। अब इसी तरह से इन पांचों क्वेश्चन का आंसर, साथ में ही मैंने आपको जो एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिया है with regards to financial stability and development council and hundi and theory, इन सभी क्वेश्चन का आंसर भी आप मुझे जो कमेंट सेक्शन में बताओगे इनमें से कौन सा ठीक है या इनका क्या आंसर होना चाहिए, ठीक है। अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel only IAS nothing else पे जाके इस लेक्चर की पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये था आज का डिस्कशन। आई होप आपको आज का लेक्चर बहुत अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्ड वर्क करते रहिए। Good bye and good luck.